Hi guys, hello and welcome back to my channel love beauty on duty. So guys, आज की video में मैं आप लोगों को बताने वाले हूँ कि फीमेल्स period के बाद कब प्रेग्नेंट बन सकती हैं, यानी फीमेल्स पीरियड्स के बाद कब sambandh banane से प्रेग्नेंट बन सकते हैं। तो जो भी महिलाएं प्रेगनेंसी के लिए ट्राई कर रही हैं वो ये जानने के लिए उत्सुक रहती हैं कि period ke kitne din bad sambandh banane से हंड्रेड परसेंट garbh thaharta hai. तो आज के इस video में मैं यही आप लोगों को बताऊंगी कि period के बाद में वो कौन से दिन होते हैं जब आप हंड्रेड परसेंट प्रेग्नेंट बन सकते हैं। तो video बहुत यूज़फुल है सभी महिलाओं के लिए, video पूरा ज़रूर देखिएगा। अच्छा लगे, यूज़फुल लगे video तो प्लीज़ video को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और चैनल पर अगर नए हो तो प्लीज़ चैनल को भी बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। चलिए अब हम बात करते हैं कि पीरियड्स के कितने दिनों बाद garbh thaharta hai. तो पीरियड्स शुरू होने के चौदह दिन बाद आप प्रेग्नेंट हो सकते हैं, यदि आपका पीरियड साइकिल अट्ठाईस दिनों का होता है तब, क्योंकि यह समय ओव्यूलेशन के लिए सबसे अच्छा माना जाता है। इस दौरान अगर आप सेक्स करते हैं तब आपके प्रेग्नेंट होने के चांसेस हैं वो बढ़ जाते हैं, क्योंकि इस टाइम आपके अंडाशय से अंडा रिलीज होता है जो बारह से चौबीस घंटे तक रहता है। लेकिन इसके लिए आपका ओव्यूलेशन साइकिल का सही होना बहुत ज़रूरी है। तो जब भी आप प्रेगनेंसी के लिए रिलेशन बनाए तो ओव्यूलेशन period का ज़रूर ध्यान रखें। एग्जाम्पल के लिए जैसे यदि आपका period का समय तीस को है तब आपके ओव्यूलेशन का समय है वो चौदह से सत्रह के बीच होता है, इसलिए इस दौरान आप sambandh banane की कोशिश करें। ओव्यूलेशन के लक्षणों के बारे में बात करें तो ओव्यूलेशन के लक्षणों को ट्रैक करने से औरतों को हर महीने ओव्यूलेट करने के सटीक दिन को कंफर्म करने में हेल्प मिलती है। इसका पहला जो लक्षण है वो ये है कि पेट के निचले हिस्से में हल्की ऐंठन होती है। दूसरा जो इसका लक्षण है, बॉडी का टेम्परेचर थोड़ा बढ़ जाता है। अगला जो इसका लक्षण है, एक हाई सेक्स ड्राइव का फील होना। अगला जो इसका लक्षण है, गीला और अंडे की सफेदी के समान ज्यादा चिकनाहट वाला वजाइनल डिस्चार्ज निकलना। इसके साथ साथ आप फर्टाइल विंडो को ट्रैक करने के लिए अन्य विकल्प जैसे कि ओव्यूलेशन प्रेडिक्टर किट या फिर फर्टिलिटी मॉनिटर का उपयोग भी कर सकते हैं। इन दोनों विधियों का साथ में उपयोग करने से कोई भी महिला फर्टाइल विंडो को आसानी से ट्रैक कर पाएगी। इस तरह से आप पीरियड्स के कितने दिनों बाद प्रेगनेंसी हो सकती है इसका पता आसानी से लगा सकती हैं। और यदि आप प्रेग्नेंट होना चाहती हैं तो इन सभी तरीकों से आप period के बाद प्रेग्नेंट हो सकती हैं। तो गाइस ये था मेरा आज का video जिसमें आप लोगों को ये जानने को मिला कि पीरियड्स के कितने दिनों बाद में garbh thaharta hai. तो मैं आशा करूंगी मेरा आज का video आप लोगों के लिए यूजफुल रहे। सो मिलती हूँ नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय।